हेलो स्टूडेंट, मैं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Diploma Lecture में। तो आज हम बात करने वाले हैं Concrete Technology के चैप्टर नंबर फोर के बारे में, जिसमें हम Workability पढ़ रहे थे और आज देखने वाले हैं कि Workability चेक करने के लिए कौन-कौन से टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं साइट पर या फिर लैब में। ठीक है, तो देखते हैं कौन-कौन से टेस्ट हैं जो जनरली हमको पढ़ने हैं और कौन-कौन से हमारे सिलेबस में हैं। ठीक है, जो Workability चेक करने के लिए हम टेस्ट देखते हैं वो पांच टोटल हैं। ठीक है, पहला टेस्ट आ जाता है इसमें हमारा, वो होता है Slump_Test। Slump_Test. सेकंड जो हमारा आता है वो आ जाता है हमारा float table test, float table test. And third one जो हमारा आ जाता है वो है Compaction Factor, Compaction Factor Test. And fourth one जो हमारा आ जाता है वो क्या होता है, VB consistometer, consistometer test. And fifth one जो हमारा आ जाता है वो होता है केली बाल टेस्ट। ये पांच टेस्ट होते हैं किसके लिए, Workability चेक करने के लिए। अब देख लेते हैं कौन सा टेस्ट किस माध्यम की जो Workability होती है उसको चेक करने के लिए करते हैं। जो इसमें जनरली हमारा जो आता है Slump_Test आता है मीडियम Workability को चेक करने के लिए। ये आता है हमारा मीडियम Workability को चेक करने के लिए क्या होता है, ये Slump_Test किया जाता है। और फ्लोट टेबल टेस्ट कब किया जाता है, जब हमें हाई Workability की ज़रूरत होती है। जहाँ पे हमें हाई Workability, Workability की ज़रूरत होती है वहाँ पे क्या करते हैं, हम फ्लोट टेबल टेस्ट कर लेते हैं। और क्या होता है हमारा Compaction Factor जो हमारा किया जाता है ये लो एंड हाई दोनों के लिए किया जाता है। लो एंड हाई Workability के लिए हमारा Compaction Factor Test किया जाता है। और जो वीबी कंसिस्टोमीटर होता है, ठीक है, वीबी कंसिस्टोमीटर हमारा किस लिए किया जाता है, ये लो Workability चेक करने के लिए किया जाता है। जहाँ पे हमें लो Workability की कंक्रीट की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे हम इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं, मतलब कि इस टेस्ट के द्वारा Workability फाइंड आउट करते हैं। और जो हमारा केली बाल टेस्ट होता है, ठीक है, ये जो केली बाल टेस्ट हमारा होता है ये अगर हमें वेरी लो, ठीक है, वेरी लो Workability की ज़रूरत है तो वहाँ पे हम केली बाल टेस्ट का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पांच टेस्ट जनरली होते हैं जो हमें Workability चेक करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। और हमारे सिलेबस में कौन-कौन सा जो हमको पढ़ना है उसका भी हम देख लेते हैं। उसमें पहला जो हमारा आता है Slump_Test है हमारा सिलेबस में, और दूसरा जो है हमारा वो है Compaction_Factor_Test, और तीसरा जो है वो है वीवी कंसिस्टोमीटर टेस्ट। ये तीन टेस्ट हमें हमारे सिलेबस में दिए गए हैं जिनको हमको पढ़ना है। अब देख लेते हैं कौन सा टेस्ट कहाँ पे हम करते हैं और किस प्रकार से करते हैं। ठीक है, अब पहला हम देखते हैं Slump_Test। Slump_Test जिसको हम हिंदी में बोल देते हैं अवपात परीक्षण। अवपात परीक्षण हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं Slump_Test। ये जो जनरली हमारा किया जाता है Slump_Test, ये कहाँ पे किया जाता है? ये फील्ड में किया जाता है। फील्ड में का मतलब क्या है? जहाँ पे हमारा काम चल रहा है, ठीक है, वहाँ पे अगर हमें Workability को चेक करने की ज़रूरत हुई तो वहाँ पे क्या करते हैं हम Slump_Test यूज़ कर लेते हैं और वहाँ पे ये हम टेस्ट परफॉर्म करके अपनी Workability फाइंड आउट कर लेते हैं। और उसी हिसाब से अगर हमारा Workability सही है जो कंक्रीट हम यूज़ कर रहे हैं उसके लिए, तो हम उस कंक्रीट को यूज़ कर लेते हैं। तो अब देखते हैं इस टेस्ट में कौन-कौन से अपरेटस, हमारे उपकरण कौन-कौन से लगते हैं और इस, इस टेस्ट को किस प्रकार से किया जाता है और कितनी वैल्यू दी गई है तो हमारा जो क्या कंक्रीट है वो यूज़ करने लायक होगा, किस काम के लिए यूज़ करने लायक होगा अगर इतने से इतने के बीच में Workability दी गई है। ठीक है, तो अब देखते हैं एक एक करके सबके बारे में। पहला देख लेते हैं हम कि अपरेटस कौन-कौन से होते हैं, मतलब कि कौन-कौन से उपकरण यूज होते हैं। इसमें जो पहला हमारा आता है, क्या बोल देते हैं इसको हम, ये खोखला हमारा होता है, इसको क्या बोल देते हैं हम, फ्रस्टम कोन। ये हमारा फ्रस्टम कोन होता है। अब देखते हैं इसकी हाइट कितनी होती है और अपर डाया कितना होता है, लोअर डाया कितना होता है। ये जो हाइट मतलब कि अपर डाया होता है ये 10 सेंटीमीटर होता है और जो लोअर डाया होता है ये 20 सेंटीमीटर होता है।
और ये हाइट जो होती है तीस सेंटीमीटर होती है। इसको कैसे हम याद रख सकते हैं, दस बीस तीस, ठीक है, ऐसे याद करना आसान हो जाता है हमारे लिए। दस बीस तीस मतलब कि दस क्या हुआ ऊपर हुआ, बीस क्या हुआ नीचे हुआ, और साइड क्या हुआ तीस हो गया। दस बीस तीस ऐसे इसको हम याद रख सकते हैं कि फ्रस्टम कोन की साइज कितनी होती है। ये पहला हमारा हो गया फ्रस्टम कोन। ले लेते हैं अपर डाया दस सेंटीमीटर, लोअर डाया बीस सेंटीमीटर और हाइट ये कितना होता है हमारा तीस सेंटीमीटर। और पकड़ने के लिए इसमें एक हैंडल लगा होता है, ठीक है। इस तरह से हमारा फ्रस्टम कोन बना होता है। और सेकंड जो इसमें हमारा जाता है वो क्या होता है, बेस प्लेट। बेस प्लेट, ठीक है। बेस प्लेट जनरली जो हमारा होता है ये कैसा होता है, बेस प्लेट हमारा कुछ इस तरह से बना होगा, जैसे प्लेट आप जनरली जानते होंगे ऐसे क्या होता है हमारा बना होता है। तो इसको अगर हम बनाना चाहें तो कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। इस तरह से कुछ हमारा प्लेट बन जाएगा बेस प्लेट। इसकी जो थिकनेस होती है, ठीक है, मान लेते हैं ये बेस प्लेट है, ये इसकी थिकनेस है, ठीक है, ये इसकी थिकनेस है। तो ये थिकनेस कितनी होती है इसकी, दो से तीन एम एम इसकी थिकनेस होती है, ठीक है, सॉरी एम एम नहीं सेंटीमीटर, दो से तीन centimetre, two to three centimetre thickness, ठीक, ठीक है। और जो लास्ट हमारा आता है, ठीक है, इसमें जो लास्ट एपरेटस हमारा आता है उपकरण, वो क्या होता है हमारा टेम्पिंग रॉड। ये कितना हमारा होता है, ये होता है डाया जो होता है ये होता है हमारा सिक्सटीन एम एम और हाइट जो होती है इसकी ये कितना होता है, ये छः सौ एम एम या फिर बोल सकते हैं इसको साठ सेंटीमीटर इसका हाइट होता है।
ये हो गया हमारा टैम्पिंग रॉड। डाया कितना हो गया ये हमारा सिक्सटीन एम एम, हाइट कितनी हो गई छः सौ एम एम। तो जनरली ये तीन अपरेटस हमारे उपकरण होते हैं जो कि हमारे स्लम्प टेस्ट में यूज किए जाते हैं। पहला क्या हो गया फ्रस्टम कोन, अपर डाया कितना होता है ten centimetre, lower dia twenty centimetre, height thirty centimetre. Second जो हमारा आता है बेस प्लेट, इसकी थिकनेस कितनी होती है दो से तीन सेंटीमीटर। नेक्स्ट जो हमारा आता है वो है टैम्पिंग रॉड। टैम्पिंग रॉड की हमारा डाया कितना होता है सिक्सटीन एम एम, हाइट कितनी होती है ये सिक्स हंड्रेड एम एम होती है या फिर सिक्सटी सेंटीमीटर बोल सकते हैं। तो ये हमारे अपरेटस यूज होते हैं जिनसे हम क्या करते हैं स्लम्प टेस्ट को करते हैं। अब देख लेते हैं इस टेस्ट को किस प्रकार से किया जाता है। इस टेस्ट को करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले हम ये हमारा फ्रस्टम को पहले ये हमारा मान लेते हैं बेस प्लेट हो गया, ठीक है, ये बेस प्लेट हो गया, इस पर ये हमारा फ्रस्टम कोन हो गया, फ्रस्टम कोन को हमने रख दिया, ये हमारा ऊपर से खुला हुआ है और नीचे जब हमने बेस प्लेट पे ऐसे रख दिया फ्रस्टम कोन को तो ये नीचे वाला पार्ट मतलब कि बंद हो गया। अब क्या करेंगे, जो हमारा क्या होता है सर्वप्रथम दिए गए अनुपात, ठीक है, जिस अनुपात का हमारा कंक्रीट दिया गया है उस अनुपात को क्या करते हैं हम लेके, ठीक है, जो अनुपात हमारे मतलब कि इंजीनियर द्वारा डिजाइन किया हो गया है उस अनुपात का कंक्रीट मिक्स करेंगे। कंक्रीट मिक्स करने के बाद क्या करेंगे, फ्रस्टम कोन में, ठीक है, ये फ्रस्टम कोन हमारा हो गया, फ्रस्टम कोन में, ठीक है, फ्रस्टम कोन में डालेंगे। कब डालेंगे, जब इसको क्या करेंगे, पहले बेस प्लेट नीचे रख लेंगे। बेस प्लेट हमने क्या किया, ज़मीन पर रख लिया। इसके बाद क्या किया, इसके ऊपर हमने फ्रस्टम कोन रख लिया, ठीक है, फ्रस्टम कोन को हमने इसमें रख लिया। अब जो हमने कंक्रीट मिक्स किया है, ठीक है, डिजाइन द्वारा जो हमने कंक्रीट मिक्स किया है उस कंक्रीट को क्या करेंगे, प्रत्येक बारी से, ठीक है, क्या करेंगे, इसमें चार बारी में उस कंक्रीट को भरेंगे। जैसे मान लेते हैं एक लेयर ये हमने भरा, ये दूसरी लेयर हो गई, ये तीसरी लेयर हो गई और ये हमारी चौथी लेयर हो गई।
इस तरह से क्या करते हैं हम चार लेयरों में करके कंक्रीट को इस पूरे फ्रस्टम कोन में हम डाल देते हैं। और बारी बारी जब मान लेते हैं पहली लेयर हमने यहाँ से तक डाल दी, इसके बाद क्या करेंगे, टेम्पिंग रॉड हमारा जो था सोलह एम एम डाय और छः सौ एम एम हाइट का, उस टेम्पिंग रॉड की सहायता से इसको 25 बार कंपैक्ट करेंगे, मतलब कि कुटाई इसकी करेंगे 25 बार। और ये पहली लेयर में हो गई, जब दूसरी लेयर डालेंगे फिर 25 बार इसको कंपैक्ट करेंगे, फिर तीसरी लेयर डालेंगे फिर 25 बार कंपैक्ट करेंगे, फिर चौथी लेयर डालेंगे फिर 25 बार कंपैक्ट करेंगे। मतलब क्या हुआ हमारा कि जितनी बार करके हम क्या करेंगे इस फ्रस्टम कोन में कंक्रीट को डालेंगे उतनी बारी 25 बारी से 25 बारी उसको कंपैक्ट करते रहेंगे। तो ये प्रोसेस हो जाता है। उसके बाद क्या करेंगे, ये जो हमारा होता है, ठीक है, मान लेते हैं कुछ हमने इसको कंपैक्ट किया, कुछ कंक्रीट हमारा इसके ऊपर यहाँ पे रह जाता है मान लेते हैं, ठीक है। तो करने की सहायता से क्या करते हैं इसको हटा देते हैं, इसको क्या करते हैं हम करने की सहायता से हटा देते हैं ताकि ये प्लेन एकदम से हो जाए। अब क्या करेंगे, इसमें हमारा हैंडल लगा होता है, ये कुछ हमारा हैंडल लग गया। अब क्या करेंगे, हैंडल जब ये कंपैक्ट हमारा हो गया, चार बारी में कंक्रीट पड़ गया, पच्चीस पच्चीस बारी से बार बार चारों बारी कंपैक्ट हो गया। अब क्या करेंगे, इस हैंडल को पकड़ के, ठीक है, इस हैंडल को पकड़ के इसको अब हम निकाल लेंगे। जब हम इसको हटाएंगे किसको, फ्रस्टम कोन को इस बेस प्लेट पर से, तो क्या होगा, कंक्रीट जो हमारा होगा वो कुछ ना कुछ, जैसे क्या होता है कंक्रीट यहाँ तक भरा हुआ तो कुछ ना कुछ पानी का अगर दिखता है तो कुछ ऐसे हो जाएगा, कुछ शेप मतलब कि इसको ऐसे चेंज हो जाएगा, ऐसे कुछ हो जाएगा, या फिर एकदम से ऐसे ऐसे हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से कुछ ना कुछ हमारा कंक्रीट इधर उधर चला जाएगा। तो अब जब इसको हटाते हैं तो हमारा तीन प्रकार का शेप दिखाई देता है। किस प्रकार, किस किस प्रकार का शेप दिखाई देता है इसको देख लेते हैं। और जो हमारा क्या होता है इसमें जो अंतर आता है, मान लेते हैं इसको हमने जब निकाला, इसको हमने क्या किया, हटा दिया यहाँ से, तो कंक्रीट जैसे मान लेते हैं इतना हमारा कंक्रीट था, इतना कंक्रीट हमने भरा था, और इसको हटाने के बाद कंक्रीट हमारा इतना बचा। तो इसका मतलब कि ये मान लेते हैं अगर एच वन है और इसको मान लेते हैं एच टू है, तो ये जो हमारा H one minus H two निकल के आएगा, यही हमारा क्या होता है, स्लम्प कहलाता है, यही हमारा स्लम्प कहलाता है। तो अब देखते हैं कि कौन कौन से शेप के ये हमारे बन सकते हैं कंक्रीट। जब हम फ्रस्टम फ्रस्टम कोन को हटाते हैं तो किस किस शेप के हमारे ये स्लम्प आ सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं, तो आप सभी को स्लम्प निकालना आया होगा कि स्लम्प किस तरह से निकालते हैं। अभी हम एक बार फिर से प्रोसेस पूरा डिस्क्राइब कर देंगे। तो जो हमारा शेप निकल के आता है, किस कितने प्रकार से शेप निकल के आता है। पहला जो हुआ ये बेस प्लेट प्लेस थी, ये कुछ हमारा फ्रस्टम कोन था इस तरह से, ठीक है। पहला शेप हमारा क्या बन सकता है, पहला शेप हमारा इस तरह से कुछ बन सकता है, ठीक है। दूसरा शेप हमारा किस तरह से बन सकता है, दूसरा शेप हमारा बन सकता है इस तरह से कुछ। और तीसरा हमारा जो शेप बन सकता है वो किस तरह से बन सकता है, वो हमारा कुछ इस तरह से बन सकता है, ठीक है। इस तरह से हमारा शेप बन सकता है। तो अब हम तीनों को किस नाम से बोल सकते हैं। स्लम्प तो हमारा इसमें भी, इसमें कितना स्लम्प आया ये मान लेते हैं एच वन इसमें स्लम्प आया, ये एच टू स्लम्प आया, ये एच थ्री स्लम्प आया, ठीक है, सॉरी। तो इन दोनों में क्या हुआ, हमारा स्लम्प ठीक से निर्धारित नहीं हो पा रहा और इसमें स्लम्प आसानी से पता चल जा रहा है। तो इसको क्या बोलते हैं हम, आसानी से पता चल रहा है इसलिए इसको ट्रू स्लम्प बोल देते हैं। इसको क्या बोल देते हैं हम, इसको सीयर स्लम्प बोल देते हैं। इसको क्या बोल देते हैं हम, इसको कोलैप्स स्लम्प बोल देते हैं, कोलैप्स स्लम्प, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के हमारे स्लम्प फाइंड आउट होके आते हैं। अब इस टेस्ट को मुख्यतः साइट पर किया जाता है, ठीक है, फील्ड में इस टेस्ट को किया जाता है। इसको ये तो हमने आपको पहले ही बता दिया। क्यों, क्योंकि इसका जो उपकरण होता है, हमारे तीन ही उपकरण होते हैं इसमें, कौन कौन से, एक फ्रस्टम कोन हमारा होता है, दूसरा बेस प्लेट होता है, तीसरा हमारा टेम्पिंग रॉड होता है। तो तीनों को हम कहीं भी आसानी से लेके आ जा सकते हैं, इसलिए हम इसको साइट पर भी कर सकते हैं, लैब में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि ये आप सभी को स्लम्प टेस्ट किस तरह से परफॉर्म किया जाता है आपको समझ में आया होगा। पहले क्या करते हैं, एक बार फिर से आपको रिपीट कर देते हैं। पहले क्या करेंगे, बेस प्लेट पर फ्रस्टम कोन को रखेंगे, उसके बाद उसमें बारी बारी से करके चार बारी में कंक्रीट को भरेंगे और चारों बारी को 25 बार क्या करते हैं, टेम्पिंग रॉड से कंपैक्ट करते हैं। फिर क्या हम फ्रस्टम कोन को हटा लेते हैं। फ्रस्टम कोन को हटाने के बाद, ठीक है, देखते हैं कितना वो नीचे गिरा है, ठीक है, कितना इस तरफ गिरा है या फिर ऐसे कुछ इस तरह से बनेगा, कितना नीचे गिरा हुआ है, ठीक है, उसी को हम मेजर कर लेते हैं। तो वो जो हमारा निकल के आता है, जो फ्रस्टम कोन के हाइट मान लो तीस सेंटीमीटर, तो उससे कुछ ना कुछ नीचे आएगा, पच्चीस आएगा, अट्ठाईस आएगा, बीस आएगा। तो जिस प्रकार से हमारा स्लम्प आता है माइनस कर देते हैं। मान लेते हैं अगर बीस आ रहा है तो दस सेंटीमीटर का हमारा स्लम्प हो जाता है, तो वही हमारा स्लम्प हो जाता है। तो ये हमारा तीन प्रकार से स्लम्प बनता है, ट्रू स्लम्प होता है, सीयर स्लम्प होता है और कोलैप्स स्लम्प होता है, ठीक है। अब क्या होता है, एक चीज़ और देख लेते हैं कि अगर हमारा स्लम्प कितना है तो किस यूज, किस काम में यूज आएगा, इसको हम देख लेते हैं। तो I hope कि इतना आपको समझ में आया होगा।
अब एक सारणी बना रहे हैं हम, एक तरफ लिखते हैं स्लम्प, दूसरी तरफ लिखते हैं यूज और तीसरी तरफ लिख सकते हैं Workability. ठीक है, पहला, ठीक है, अगर हमारा स्लम्प जीरो से पच्चीस के बीच में आ रहा है, अगर स्लम्प हमारे जीरो से पच्चीस के बीच में आ रहा है तो इसको हम रोड कंस्ट्रक्शन में यूज कर सकते हैं। रोड कंस्ट्रक्शन में आसानी से इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन, लेकिन ये जो हमारा रोड कंस्ट्रक्शन होगा ये मशीन वाइब्रेटर से होना चाहिए। ठीक है, मशीन वाइब्रेटर, वाइब्रेटर इस पे चलना चाहिए। और Workability कितनी इससे हमारी क्या होगी, लो Workability हमारी प्राप्त होगी। अगर बीस से पच्चीस, जीरो से पच्चीस के बीच में हमारा स्लम्प है तो लो Workability कहा जाएगा। और अगर पच्चीस से पचास के बीच में है, ठीक है, अगर पच्चीस से पचास के बीच में है तो हमारा ये भी रोड कंस्ट्रक्शन में ही यूज किया जाएगा, लेकिन मशीन वाइब्रेटर ना होके यहाँ पे हैंड कंपैक्शन हो जाएगा। ठीक है, हैंड द्वारा कंपैक्ट करेंगे हम। और ये जो हमारा Workability इससे इसके द्वारा प्राप्त होगा, ये हमारा मीडियम Workability होता है, मीडियम Workability. और अगर पचास से सौ के बीच में है, पचास से सौ के बीच में स्लम्प है, तो इसका कहाँ पे कंस्ट्रक्शन मतलब कि कहाँ पे यूज करते हैं, स्लैब में इसका यूज हम कर सकते हैं। और सर ये हमारा हो गया, ये वेरी लो होगा, ये लो होगा और ये हमारा मीडियम स्लम्प हुआ, मीडियम Workability हो जाएगी। ये हमारा स्लैब में जनरली इस प्रकार के कंक्रीट को हम यूज़ करते हैं। और अगर हमारा सौ से डेढ़ सौ के बीच में है, स्लम्प सौ से डेढ़ सौ के बीच में है, तो इसका यूज़ कहाँ करते हैं हम, फाउंडेशन में करते हैं। फाउंडेशन में इसका यूज़ करते हैं और इसके द्वारा जो Workability प्राप्त होती है कि हाई Workability होती है। और अगर स्लम्प हमारा कितना है, डेढ़ सौ से वन फिफ्टी से वन सेवेंटी फाइव के बीच में है, तो इसको किसी भी काम के लिए यूज़ कर सकते हैं हम। Workability इसकी जो होगी हमारी वेरी हाई होगी। ठीक है, तो सॉरी, हाँ, तो ये हमारे होते हैं जीरो से पच्चीस के बीच में है तो वेरी लो, पच्चीस से पचास के बीच में है लो, और अगर पचास से सौ के बीच में है मीडियम, अगर सौ से डेढ़ सौ के बीच में है हाई, और डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर के बीच में है तो वेरी हाई हो जाएगा हमारा Workability. तो ये होता है स्लम्प टेस्ट। और हम देखते हैं नेक्स्ट टेस्ट जो कि हमारा है Compaction Factor Test.
सिलेबस में जनरली हमें जो पढ़ना है वो तीन प्रकार के टेस्ट को पढ़ना है बस। पहला हमारा स्लम्प टेस्ट हो गया, दूसरा हमें कंपैक्शन फैक्टर पढ़ना है और तीसरा जो हमको पढ़ना है वीबी कंसिस्टोमीटर पढ़ना है। अब देखते हैं हम कि कंपैक्शन फैक्टर सेकेंड वन जो आता है कंपैक्शन फैक्टर टेस्ट, ठीक, कंपैक्शन फैक्टर टेस्ट। अब इसमें देख लेते हैं कौन से अपरेटस यूज होते हैं और हाइट कितनी होती है, साइज कितनी होती है, ये सब हम देख लेते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं कौन कौन सा इसमें अपरेटस यूज होता है। तो इसमें जो पहला अपरेटस यूज होता है, ठीक है, अपरेटस मतलब कि उपकरण, पहला जो इसमें यूज होता है वो क्या होता है हमारा compaction factor, compaction factor apparatus, apparatus. Second जो हमारा यूज होता है, sorry, frustum cone, third one is tamping rod and fourth one is जो हमारा आता है वो होता है ट्रॉवेल। ठीक है, ये हमारे चार जो जनरली होते हैं अपरेटस इसमें यूज किए जाते हैं। अब देख लेते हैं हमारा जो कंपैक्शन फैक्टर अपरेटस होता है ये किस प्रकार से होता है और इसकी हाइट कितनी होती है, क्या क्या इसमें लगे होते हैं। तो ये हमारा कुछ इस तरह से बना हुआ होता है हमारा कंपैक्शन फैक्टर अपरेटस। देख लेते हैं, ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया। ये कुछ इस तरह से हमारा क्या होता है कंपैक्शन फैक्टर अपरेटस बना होता है। ये क्या होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, अपर हॉपर, लोअर हॉपर और सिलेंडर, ये तीन हमारे इसमें लगे होते हैं। अब अपर हॉपर की देख लेते हैं साइज कितनी होती है और डाया कितना होता है। तो अपर हॉपर की अपर डाया, ठीक है, अपर हॉपर का अपर डाया ये कितना होता है हमारा, ये होता है टू सिक्सटी, ठीक है, दो सौ साठ एम एम ये अपर हॉपर का अपर डाया होता है। और अपर हॉपर का लोअर डाया कितना होता है, वन थर्टी एम एम, ठीक है, वन थर्टी एम एम ये हमारा होता है। और लोअर डाया का अपर, सॉरी लोअर अपर का, लोअर हॉपर का अपर डाया, ठीक है, लोअर हॉपर का अपर डाया कितना होता है, ये हमारा होता है two forty, two forty M M, ठीक है। और लोअर हॉपर का लोअर डाया ये कितना होता है, ये भी हमारा वन थर्टी एम एम होता है। ठीक है, सारे डायमेंशन हमारे एम एम में दिए गए हैं। और ये जो हमारा होता है सिलेंडर, ये कितना होता है, one fifty two M M का हमारा इसका डाया होता है सिलेंडर का। ये हमारा हो गया सिलेंडर, सिलेंडर, लोअर हॉपर, इसको बोल देते हैं अपर हॉपर, ठीक है। ये हमारे तीन होते हैं। अब एक चीज़ और हमें देखना है, ये तो हमारा हो गया डाया हो गया सबका। अब देख लेते हैं हाइट भी कितनी होती है। तो हमारा जो अपर हॉपर होता है, ठीक है, अपर हॉपर की जो हमारी हाइट होती है ये कितना होता है, two eighty M M, two eighty M M ये हमारा होता है। और ये जो हमारा लोअर हॉपर होता है इसका डाया कितना होता है, टू फोर्टी एम एम, हाँ टू फोर्टी एम एम। और जो हमारा सिलेंडर होता है इसका हाइट कितनी होती है, two eighty five M M इसकी हाइट होती है, ठीक है। अब एक चीज़ और बचता है, ये तो हमारे सारे हो गए, डाया हो गया, हाइट हो गई। अब एक चीज़ बचता है कि इन दोनों के बीच में कितनी दूरी हमारी होती है और इन दोनों के बीच में कितनी दूरी होती है, तो ये भी हम देख लेते हैं। तो ये जो हमारा होता है one hopper to other hopper, मतलब कि अदर हॉपर जो हमारा डिस्टेंस होता है ये two zero three, two zero three M M, मतलब कि दो सौ तीन एम एम ये डिस्टेंस हमारा होता है एक हॉपर से दूसरे हॉपर के बीच में। तो ये हमारे हो गए अपरेटस। फ्रस्टम कोन हमने आपको स्लम्प टेस्ट में बता ही दिया, टेम्पिंग रॉड बता ही दिया, और ट्रॉवेल हमारा क्या होता है जिसमें हम क्या कहते हैं कंक्रीट को भर के ले आते ले जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारे हो गए अपरेटस। अब देख लेते हैं इसके वर्किंग मेथड को, ठीक है। इसमें एक चीज़ और देख लेते हैं वर्किंग मेथड देखने से पहले कि ये जो हमारा कंपैक्शन फैक्टर, ठीक है, Compaction Factor Test होता है, ये कहाँ पे किया जाता है, साइट पे या फिर लैब में। तो ये साइट पे हमारा नहीं किया जाता है, क्यों? क्योंकि इसका जो हमारा इंस्ट्रूमेंट आपने देखा, ठीक है, जो हम आपने अपरेटस देखा, इसको ले आना ले जाना आसान नहीं होता, इसलिए इसको हम क्या करते हैं वो लैब में, ठीक है, इसको हम लैब में टेस्ट परफॉर्म करके फिर कंक्रीट जो हमारा यूज हो रहा है साइड पे उसको उसमें से कुछ स्पेसिमेन लाएंगे, फिर लैब में टेस्ट करेंगे उसका, फिर उस इस हम कंक्रीट को यूज करेंगे। अब देख लेते हैं इसका वर्किंग मेथड। और हमने आपको बताया था Compaction Factor Test जो करते हैं ये मीडियम Workability को चेक करने के लिए करते हैं। इसको भी हम लिख देते हैं मीडियम Workability, ठीक है, मीडियम Workability को चेक करने के लिए इसको करते हैं। एक चीज़ और देख लेते हैं हम, जैसे सब देख रहे हैं वैसे एक चीज़ और कि इसमें जो हम कंक्रीट में एग्रीगेट यूज कर रहे हैं, ठीक है, एग्रीगेट जो यूज कर रहे हैं वो 30 mm से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, 30 mm से अधिक, not less greater than 30 mm, ये हमारा एग्रीगेट की साइज इसमें होती है। अब इसके वर्किंग मेथड पे हम चलते हैं। पहले क्या करेंगे, कंक्रीट मिक्स किस तरह से करते हैं। पहला जिसमें लिखते हैं हम कंक्रीट मिक्स किस तरह से करेंगे, तो कंक्रीट मिक्स देख लेते हैं। इसके लिए क्या करते हैं हम अलग से कंक्रीट मिक्स नहीं करते हैं, ठीक है, इसके लिए जो करते हैं हम अलग से कंक्रीट मिक्स नहीं करते हैं, बल्कि जो साइड पे कंक्रीट यूज हो रहा है, ठीक है, उसी में से क्या करते हैं हम कंक्रीट का स्पेसिमेन लेके आते हैं, लैब में टेस्ट करते हैं, फिर ले जाते हैं साइड पे उसको यूज़ करते हैं। ये हमारा कंक्रीट मिक्स हो गया। अब सेकंड जो हमारा आता है इसमें वो क्या था, वर्किंग मेथड। अब देखते हैं इसको हम किस तरह से वर्किंग मेथड यूज किस प्रकार से परफॉर्म करते हैं टेस्ट को। अब यहाँ पे ये कुछ इस तरह से मान लेते हैं हमारा अपरेटस है कंपैक्शन फैक्टर वाला, ठीक है, वो तो फिगर हमें नहीं बनाना था, आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो ये हमारा कुछ इस तरह से होता है अपरेटस कंपैक्शन फैक्टर। तो अब क्या करेंगे, जो हमारा कंक्रीट है, ठीक है, सर्वप्रथम हम कंक्रीट मिक्स को अपर हॉपर में पूर्णतया भर देते हैं। ये जो हमारा अपर हॉपर, ठीक है, ये अपर हॉपर हो गया, ये लोअर हॉपर हो गया और ये हमारा सिलेंडर हो गया। अपर हॉपर में पहले जो हमारा कंक्रीट लाए हैं कंक्रीट को भरेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, अगर कुछ कंक्रीट हमारा बाहर निकल सॉरी बाहर निकल रहा है तो इसको क्या करेंगे, करने की सहायता से इसको हम साफ़ कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो हमारा होता है, ठीक है, ये हमारा होता है खुलने के लिए होता है। इसको चाहे तो हम इधर सरका सकते हैं, ठीक है, इसको सरका देंगे तो ये हमारा खुल जाता है, ऐसे खुल जाता है और इसमें क्या होता है, हमारा कंक्रीट आ जाता है, ये हमारा खुल सकता है। ऐसा इसमें सिस्टम अरेंज किया होता है। तो पहले क्या करेंगे, इसमें कंक्रीट को भरेंगे, उसके बाद अच्छे पहले तो इसमें ग्रीस लगा लेंगे, ठीक है। इसमें पहले तो हम ग्रीस लगा लेंगे ताकि जो हमारा कंक्रीट हो वो चिपके ना। फिर क्या करेंगे, इसमें कंक्रीट भरेंगे। कंक्रीट भरने के बाद क्या करेंगे, इसको साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद इसको अचानक से क्या करेंगे, इसको सडनली इसको खोल देंगे, ठीक है। सडनली ऐसे मान लेते हैं बना हुआ हमारा, सडनली इसको क्या करेंगे, ऐसे खोल देंगे। जब सडनली इसको खोलेंगे तो हमारा कुछ जो कंक्रीट होगा इसमें जब गिरेगा, ठीक है, ये दूसरे लोअर हॉपर में जब गिरेगा तो कुछ ना कुछ हमारा ये क्या होगा, मान लेते हैं इतना इसमें था तो ये कुछ मान लेते हैं इतना बचा, थोड़ा बहुत इसमें क्या हुआ, इतना ये पार्ट ये कंपैक्ट हो गया। और अगर कुछ इसमें लगा हुआ तो इसको हम टेम्पिंग रॉड की सहायता से हटा लेते हैं, तो कुछ इतना बचा इसमें। अब क्या करेंगे, ये भी हमारा होता है जो कि इधर उधर सरक सकता है और उसके बाद ये जैसे मान लेते हैं जैसे इसको हमने हटाया अचानक से सडनली, वैसे क्या करेंगे इसको भी सडनली हटा देंगे, ठीक है। सडनली जब इसको हटाएंगे, मान लेते हैं ऐसे था, सडनली इसको हटाएंगे तो कुछ न इसमें गिर गिरेगा, और मान लेते हैं इसमें यहाँ पे इतना था मान लेते हैं, और इसमें कंपैक्ट होकर इतना फिर कंपैक्ट हो गया, और क्या बचा, इतना ही बचा, ठीक है। ये हमारा कंक्रीट बचा। अब इसको क्या करते हैं, हम ले जाके वजन कर लेते हैं, वेट कर लेते हैं इसका। अब ठीक है, अब इसका हम वेट कर लिए। अब क्या करेंगे, जो हमने स्लम टेस्ट में क्या किया कि फ्रस्टम कोन को लिया, बेस प्लेट पर रखा, फिर कंपैक्ट किया पच्चीस पच्चीस बारी करके चार बार में इसको भरा, कंपैक्ट किया, फिर इसको स्लम चेक किया, ठीक है, उसको चेक करेंगे। वहाँ से जो हमारा जितना ये यहाँ पे स्लम्प है, यहाँ पे भी मान लेते हैं स्लम्प ही देखते हैं, यहाँ पे जो कुटी हुई कंक्रीट मान लेते हैं इतनी कंक्रीट क्या हुई हमारी कंपैक्ट हो गई। और ये हमारा कुछ फ्रस्टम कोन था, ये मान लेते हैं कुछ इतनी भरी रही थी, इतनी कंक्रीट यहाँ पे कंपैक्ट हो गई, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, अगर कंपैक्शन फैक्टर हमें फाइंड आउट करना है तो उसके लिए क्या करते हैं हम, फार्मूला एक होता है हमारा, क्या होता है फार्मूला, Compaction Factor Test. इसके लिए फार्मूला क्या होता है कि आंशिक कुटी कंक्रीट, जिसको हम कूट नहीं रहे हैं अपने आप, मतलब कि कंपैक्ट हो रहा है, आंशिक कुटी कंक्रीट। आंशिक कुटी कंक्रीट कौन सा होगा, ये हमने जो अचानक से इन दोनों में गिरा है, फिर इसमें से इसमें गिरा है, ठीक है। अपॉन में पूर्णतः कुटी कंक्रीट, जो हमने फ्रस्टम कोन में भर के उसको कंपैक्ट किया, उसको पूर्णतः कुटी कंक्रीट हम बोलते हैं कंक्रीट। इन दोनों के अनुपात को क्या हम बोल देते हैं, कंपैक्शन फैक्टर यहाँ से हमारा फाइंड आउट हो जाता है, ठीक है। इस यहाँ से हमारा कंपैक्शन फैक्टर फाइंड आउट हो जाता है।
तो आई होप कि आपको स्लम्प टेस्ट और Compaction Factor Test ये दोनों अच्छे से समझ में आए होंगे। तो आपका एक बचता है जो कि है वीबी कंसिस्टोमीटर टेस्ट। थर्ड यूनिट जो हमारा बच रहा है वो क्या है, वीबी कंसिस्टोमीटर, वीबी कंसिस्टोमीटर टेस्ट, ठीक है। ये हमारा बच रहा है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। आई होप कि आप सभी को स्लम्प टेस्ट और Compaction Factor Test समझ में आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए और आप जल्द से जल्द उस वीडियो का फ़ायदा उठा सके। और अगर चैनल वीडियो आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।